चौक नवाबो वाले घर में, कलब में, पार्टी में लोगों को विस्की पीते हुए बहुत बार देखा होगा लेकिन क्या कभी किसी भैसे को विस्की के मजे लेते हुए देखा है? हरियाना का एक भैसा ऐसा है, जिसके ठाट किसी नवाब से कम नहीं ये है हर्याणा का सबसे महंगा भैसा सुल्तान सबसे महंगा इसलिए क्योंकि सुल्तान की कीमत 21 करोड रुपए है और ये विस्की पीकर अपनी शामे रंगीन करता है चौकिये मत हम बिल्कुल सच कह रहे हैं 6 फिट की हाइट और 1 तन के वजन वाला सुल्तान आप तक कई प्रतियोगिताएं जीच चुका है साथ ही इसका मालिक हर साल इसका स्पर्म बेचकर 1 करोड रुपए कमाता है इस भैसा को हर रोज अलग-अलग ब्रांड का स्कॉच दिया जाता है भैसा का मंगलवार को ड्राइ डे होता है यानि की इस दिनवाश शराब नहीं पीता है रविवार को टीचर्स, सोमवार को ब्लेक डॉग, बुदवार को हंड़िट पाइपर, गुरुवार को बैलन्टाइन, शनिवार को ब्लेक लेबल या शिवास रिगल पीता है इस भैसा के मालिक रामनरेश बेनिवाल बुड़ा खेड़ा गाउं में रहते हैं उन्होंने बताया कि सुल्तान का वजन 17 सौ किलो है या भैसा सुल्तान मुर्रा नसल का है सुल्तान 6 फिट से ज़्यादा उचा है उनका दावा है कि यह भैसा दुनिया में सबसे उचा है भारत में हुए कई एनिमल कॉंटेस्ट में सुल्तान विनर रह चुका है इस नसल के उनके पास 17-18 पैसे हैं पिछले साल राजस्थान में लगने वाले पुषकर मिले में एक विदेशी ने सुल्तान वैसा की कीमत 21 करोड रुपए लगाई थी लेकिन राम नरेश ने इसे बेचने से मना कर दिया था उनका कहना है कि वे इस भैसा को अपने बेटे की तरह पालते हैं इसलिए वे इसे नहीं बेच सकते हैं राम नरेश का दवा है कि सुल्तान भैसा हर महीने 3,90,000 रुपए कमाता है सुल्तान साल भर में 30,000 सीमेन की डोस देता है चो 300 रुपए प्रति डोस बिक्ती है सुल्तान से सब्ता में 2 बार सीमेन निकाला जाता है इस हिसाब से वा सालाना 90,000,000 रुपए कमा कर अपने मालिक को दे देता है इसके अलावा विभिन प्रतियोगिताओं में इनाम सरूप भी काफी रुपए कमाता है उन्होंने बताया कि 5 साल पहले रोह तक से 2,40,000 में खरीदा था भैसा सुल्तान को रोजाना 10 किलो दाना और इतना ही दूद दिया जाता है रोजाना करीब 35 किलो हरा और सुखा चारा दिया जाता है सुल्तान सेब और गाजर भी खाता है सर्दियों में 15 किलो सेब और गर्मियों में 20 किलो गाजर खिलाया जाता है उनका कहना है कि या भेंसा रोजाना करीब बच्चिस सो रुपए का चारा खा जाता है।